नमस्कार स्वागत है आपका जे जे एन नीज मैं और आपके साथ मैं हूँ गणेश हल्दुआनी में डियेम वंदना सिंग ने आज चौफला वन्चौकी की तरफ बहने वाले बरसाती नाले का सिचाई विभाग वन विभाग, सिटी मैजिस्टेट, उपनगर आयुक और तहसीलदार के साथ निरक्षन किया आपको बता दें इस दोरान हल्दुआनी विदायक्सों में थिरदेश भी मौके पर पहुँचे जहां उन्होंने बरसाती नाले को किस तरह से लोगों के घरों और खेतों से आने से रोका जाए इसको लेकर उपाय तलाश किये वहीं संबन में जानकारी देते हुए नैनिताल जिला अधिकारी वंदना सिंग ने कहा स्थानिय लोगों ने पानी की निकासी को लेकर सुझाव दिये हैं जिस पर चर्चा की जाएगी साथ ही बरसात के दोरान सिचाई विभाग की और से जेसी भी मशीन भील लगाई जागी ताकि जल भराव होने की स्थिति में पानी को चैनलाइज किया जा सके विधायक सुमित हिर्देश ने कहा नाले को उसको मूल रूप की जगह से चैनलाइज कर दिया जाए और उसको रक्सिया नाले से जोड दिया जाए तो यहाँ पर जल भराव की स्थिति काफी हद तक दूर हो जाएगी यहाँ पिछले कुछ दिनों से समस्या आ रहे थी क्योंकि यहाँ एक-दो साल पहले नहर का कवरिंग का काम हुआ है उसके बाद जो पानी का निकास नहीं होने के वज़े से लोगों के खेतों में घरों में पानी भरने की दिक्कत आ रही है इसका सिंचाय वे भाग से हमने एक एस्टिमेट बन वाया था सिंचाय वे भाग ने उसमें टेंडर वगेरा भी कर दिया है पर उसमें कुछ लोगों को आपत्ती भी थी और कुछ अलग विभिन सुझाव आये थे जिससे इसका स्थाई समाधान हो सके उनी पर हम जनता की सुझाव लेने लिए आज हम आके पर आये थे लोगोंने बहुत अच्छे सुलूशन्स बताए कैसे इसका प्राक्टिकल समाधान हो सकता है और यही सहमती बनी है कि जो दो सुझाव हैं मुख्य रूप से उनी में काम हम लोग दोनों में करें एक समाधान के भरूसे इसमें जो है सुलूशन नहीं निकलेगा तो दोनों तरफ विभाग काम करेगा वन विभाग और सिंचाव विभाग इसका संयुक्त सर्वे भी करेंगे और फॉरस्ट प्रापटी को मिनिमम डामेज से क्या सुलूशन हम जलनिकासी का निकाल सकते है उस पर विभाग अपना कारिय प्रारंब करेगा तातकालिक के लिए यहां पर एक जैसी भी हम एक्स्ट्रीमली हेवी अलर्ट जब भी आता है बरसात का तो यहां एक मशीन हमेशा रहेगी ताकि कोई भी समस्या आये तो उसको तातकालिक निस्तारण किया जा सके मौसम के लिए अगले तीन दिन के लिए एक्स्ट्रीमली हेवी रेनफॉल का अलर्ट हमारे जन्पद में प्राप्त हुआ है सभी विभागी अधिकारियों की किसी भी प्रकार की कोई संकट की परिस्तिती में वो रिलीफ ततकाल पहुंचाया जाए इस पूरे शेतर का प्रहमण मैं कर चुका हूँ मुझे जो जमीनी हकीकत है और सच्चाई हो मुझे पता है यह जो नाला यहां आता है यह हलवानी विधान सभा से होते हुए कालडूंगी विधान सभा में इन घरों में सीधे मलबा जा रहा है हो ऐसा है देखेंए उसमें चैकडाम बना देँगे उसमें क्या कहते हैं पिंजरे लगा देँगे उसमें पत्थर से चैनलिंग कर देंगे जैसी भी लगा देंगे लेकिन स्थाई उसके लिए मेरी मांग है कि सारे नालों में सुरक्षा दिवारे बने और जो यह सड़के जारी है इनमें हुम पाइप डले अथवा या फिर ड्रेनिज का सिस्टम बने और इसमें ड्रेन में जाए क्योंकि देखे यह स्लोप से आ रहा है पानी और नैच्रल ग खबरों के लिए आप देखते रहिए जेजेन न्यूस धन्यवाद